हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो हम लोग सॉल्व करेंगे Hindi और जीके के टॉप 20 क्वेश्चन। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं सारे सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए हैं जो एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और मैं आपको बता दूँ, कल से आपकी जो है डेली क्लासेस हुआ करेगी, तीन क्लासेस डेली होंगी हर सब्जेक्ट की, ठीक है। Hindi, जीके, रीजनिंग, इनकी जो है क्लासेस होंगी। और कल मैं टाइम भी फिक्स कर दूंगा। अभी मैं थोड़ा बिजी चल रहा था, टेट का एग्ज़ाम था तेईस को, तो उसी की वजह से मैं थोड़ा बिजी चल रहा था। अब जो है एग्ज़ाम हो गया है तो मैं फ्री हो गया हूँ। आप लोगों की जो क्लासेस है वो डेली स्टार्ट हो जाएगी, टाइम भी फिक्स कर दूंगा। बेहतरीन तैयारी आप लोगों की मैं करवाऊंगा। बस आप लोग चैनल से जुड़े रहें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। दस हज़ार सीट में अगर आपको भी अपनी एक सीट पक्की करनी है तो आप लोग चैनल से जुड़े रहें। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। बेहतरीन आप लोगों की मैं तैयारी करवाऊंगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है कि वायुमंडल की कौन सी परत जो है पृथ्वी के सबसे निकट है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो है तेईस मई सॉरी तेईस जनवरी के एग्ज़ाम में पूछा गया था क्वेश्चन, यानी कि तेईस जनवरी को जो यूपी टेट का एग्ज़ाम था उस एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो हल्के में मत लीजिएगा। तो वायुमंडल की कौन सी परत है जो पृथ्वी के सबसे निकट है? तो वो है क्षोभ मंडल। ओके, ऑप्शन इसका जो है बी वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और कुछ डाउट्स वगैरह हो तो आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। बीएड से संबंधित, टीचिंग से संबंधित कुछ भी डाउट अगर आपके मन में है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं। अगला प्रश्न, वाडीवांस का युद्ध किसके बीच लड़ा गया? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। वांडीवांस का युद्ध जो है किसके बीच लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था अंग्रेज़ों और फ्रेंच सेनाओं के बीच। ऑप्शन इसका जो है बी वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगर आपको और भी क्लासेस देखनी है तो आप लोग जो है प्ले लिस्ट को एक बार चेक कर सकते हैं, उसमें आपको जो है बहुत सारी 2022 की वीडियोस मिल जाएंगी। अगला प्रश्न ये है, राज्य कार्यकारिणी की मुखिया कौन होता है? सभी लोग 74 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। राज्य कार्यकारिणी का जो है मुखिया कौन होता है? तो राज्यपाल होता है। ऑप्शन इसका जो है ए वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। हैदराबाद में चार मीनार किसने बनवाई? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और कल से जो है आपकी मैं टॉपिक वाइज क्लास स्टार्ट कर दूंगा, टाइम फिक्स करूंगा। इससे आपका भी टाइम बना रहेगा और मेरा भी टाइम बने रहेगा। टाइम टू टाइम जो है आपकी क्लासेस हुआ करेंगी, ठीक है। तो हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने। ऑप्शन इसका जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और काफ़ी सारे लोग कमेंट किया करते हैं कि हमें बीएड एंट्रेंस एग्जाम के लिए बेस्ट बुक बता दी थी, जो आप लोग जो है चक्षु पब्लिकेशन की बुक ले सकते हैं UP B.Ed entrance exam 2022 के लिए। कला वर्ग की ये प्रैक्टिस सेट की बुक है, इसमें आपको चारों सब्जेक्ट के जो है क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, साथ ही उनतालीस सौ से ज़्यादा आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, पाँच शॉल पेपर 2017 से 2021 तक के पूरे 15 प्रैक्टिस सेट पेपर आपको देखने को मिलेंगे। काफ़ी अच्छी बुक है, चक्षु पब्लिकेशन की बुक है, ले सकते हैं आप लोग। ये हर जगह मिल जाएगी आपको ऑफलाइन, ठीक है, हर मार्केट पे। आप लोग इसे ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं। वीडियो के Description बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, तो आप लोग ऑनलाइन इसे परचेज कर सकते हैं। और प्रैक्टिस सेट के अलावा जो है चक्षु पब्लिकेशन की बीएड एंट्रेंस एग्जाम के लिए गाइड भी आती है, तो आप लोग गाइड भी ले सकते हैं बेहतरीन प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। अपने पास आप लोग एक बुक ज़रूर रखिएगा, ठीक है, खुद से पढ़ने का मज़ा ही कुछ और होता है, ठीक है। तो आप लोग एक गाइड ले लीजिएगा, काफ़ी अच्छी बुक है चक्षु की, बेहतरीन आपकी तैयारी हो जाएगी। बाकी आप लोग मेरी वीडियो देखा करें। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है कि पुर्तगालियों के पश्चात भारत में किसने पर्दाफण किया? डच ने, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है बी वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। पंचायती राज क्या है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। <clears throat> पंचायती राज क्या है? तो पंचायती राज जो है यह एक स्वशासन की एक योजना है। समझ में आ गया? ऑप्शन इसका जो है सी वाला करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें। ब्रह्मांड में पाए जाने वाला सर्वाधिक सामान्य तत्व कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। ब्रह्मांड में पाया जाने वाला सर्वाधिक सामान्य तत्व कौन सा है? तो इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है, चाहे वो ऑक्सीजन हो, हाइड्रोजन हो, हीलियम हो, लोहा हो। आप सभी को पता है कि हर टेस्ट में आप लोगों से मैं एक क्वेश्चन पूछता हूं, ठीक है। अगर आपके कमेंट को मैं लाइक कर दिया तो आपका आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, श्रवण बेलगोला का संबंध है किस धर्म से? श्रवण बेलगोला का संबंध किससे है? जैन धर्म से है, ठीक है। ऑप्शन इसका जो है बी वाला करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उत्तराखंड के विधानसभा में एक सदस्य को मनोनीत किया जाता है जो होता है किस समुदाय से? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। उत्तराखंड की विधानसभा में एक सदस्य को मनोनीत किया जाता है जो होता है एंग्लो भारतीय समुदाय से। ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका को छोड़कर हमेशा के लिए भारत आ गए थे किस सन में, किस ईस्वी में आ गए थे? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका को छोड़कर हमेशा के लिए किस ईस्वी में भारत आ गए थे? तो महात्मा गांधी जो है दक्षिण अफ्रीका को छोड़कर हमेशा के लिए भारत में आ गए थे 1915 में, ठीक है। इसमें ऑप्शन नहीं है तो इनमें से कोई नहीं वाला सही हो जाएगा, ठीक है। 1915 आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला प्रश्न, आवर्त श्रेणी में पहला तत्व कौन सा है?
तो वो है हाइड्रोजन। ऑप्शन इसका बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, बीज अंकुरण को किस रूप में जाना जाता है? अंकुआ के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, आंतरिक बल क्या होते हैं? आंतरिक बल क्या होते हैं? सदैव संतुलित बल होते हैं। ठीक है, ऑप्शन इसका ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का right answer. Half a life उपन्यास के लेखक कौन है? हाल्फ ए लाइफ उपन्यास के लेखक कौन है? B S Naipaul. Option B correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। सिकंदर, अलेक्जेंडर और पोरस के बीच किस नदी के तट पर युद्ध हुआ था? झेलम नदी के तट पर युद्ध हुआ था। ठीक है, ऑप्शन डी वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? दस दिसंबर को मनाया जाता है। ठीक है, ऑप्शन इसका सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। महादेव का पर्यायवाची शब्द चुनिए, इसमें सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो महादेव का पर्यायवाची शब्द इसमें जो है आपका कौन सा होगा? गरुड़ ध्वज हो जाएगा। ऑप्शन इसका जो है ए वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। टा वर्ग में किस शब्द का व्यंजन है? अकुह विसर्जनियाम कंठा, इचुयशानाम तालु, ऋतुषणाम मूर्धा, मूर्धा हो जाएगा। ऑप्शन इसका जो है सी वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। शब्द के उच्चारण से दो प्रश्न तो फिक्स है आपके एग्जाम में, चाहे आपका बीएड एंट्रेंस एग्जाम हो, यूपी टेट का एग्जाम हो, सी टेट का एग्जाम हो, उसमें आपके जो है आते ही आते हैं। सी टेट में हालांकि नहीं आते हैं, सी टेट में जो है आपके व्याकरण नहीं आते हैं, उसमें पेडागॉगी आते हैं। ठीक है, तो यूपी टेट के एग्जाम में दो क्वेश्चंस रहते हैं, जैसे आप लोग जब बीएड कर लेंगे तो टेट का एग्जाम आपको देना होगा, तो उसमें भी ये क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए क्या पूछा जा रहा है, युद्ध करने का इच्छुक के लिए सर्वाधिक उपयुक्त एक शब्द क्या होगा? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। युद्ध करने का इच्छुक के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शब्द कौन सा है? तो युद्ध करने का इच्छुक के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शब्द होता है युत्सु। ऑप्शन इसका जो है डी वाला करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। दैव देव शब्द युग्म का सही अर्थ वाला युग्म कौन सा है? तो ये वाला है, देवता भाग्य वाला। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, बहुव्रीहि समास का उदाहरण कौन सा नहीं है? बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है कौन सा? तो इसमें जो है बारहसिंगा, दीर्घबाहु, कुष्मा, युद्ध, युद्ध जो है आपका बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। पंसेरी जिसमें संख्यावाची का बोध हो उसमें जो है द्विगु समास होता है, तो ये द्विगु समास का उदाहरण है। तो बहुव्रीहि समास का उदाहरण यही नहीं है आपका पंसेरी। ठीक है, सो फ्रेंड्स आपके यही थे हिंदी और जो है जीके के क्वेश्चंस, और ये हमारा क्रैश कोर्स है। इस क्रैश कोर्स के माध्यम से अपनी जो है और भी बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं मात्र एक उनचास रुपये में। इसमें आपको जो है पूरे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस मिलेंगे और पाँच हज़ार से ज़्यादा आपको टॉपिक वाइज के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, चाहे वो Hindi का हो, रीजनिंग का हो, जीके का हो, सब्जेक्ट एबिलिटी का हो, सारे के सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। वीडियो के Description बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, आप लोग इसे जाके परचेज कर सकते हैं। Thank you, मिलते हैं अगली वीडियो पे। ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल से आप लोग जुड़े रहें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। Thank you.